कौन ब्रम्हा का पिता है? कौन विश्णों की माँ? शंकर का दादा कौन है? हमको दे बता। ये जानने के लिए कृपया सुनिये। जगत गुरू तत्व दर्शी संत राम पाल जी महराज के अम्रित वचन सर्व पवित्र धर्मों के पवित्र शास्त्रों के आधार पर। का फच्छति क्वेड़ में स्दिव दर्शी तादा के लिए कि आधार प्रम्हा को अभता पर। क्वेड़ पर। एक बार एक बहन हमारे जो पर नाम ले रखा था उसके पडोस में एक माई कहने लगी बैबे मन एक गुरू बनाना है मन गुरू बता बड़ी आसा तो वो कहने लगी आप महारे गुरू जी शे नाम ले लो करूँ था चालो रोत तकी थे वै यह वह लगा ठीक सा है मेंने दो मेंने आई एक और ले तीन मेंने होगे तो ऐसे ही वह बहन आई दो उसको मैंने कहा एक तरे साथ वो बहन आई थी वह बेबे वह अना आती बादा जी पता नहीं मो जाओंगी वह गई उसको पूछा क्या आप गए नहीं क्या बात हो गितल ते ली नो बली माना जाओं भूड़क रोपता है क्यों बला मन तक गुरू बढ़ाना था बना लिया नो शड़ा है गुरू बिन मोख्षना उत्ता कि गुरू बढ़ने गया मानो समाज गुरवा गाम बगाडे संतो गुरवा गाम बगाडे और ऐसे करम जीव कहला जिये एव जड़े नहीं जाड़े अब प्रमातमा हमें क्या बताते थे ये सोदा फिर ना ही संतो यो सोदा फिर ना ही ये सोदा फिर ना ही रसंतो यो सोदा फिर ना ही लोहे जिसा ताव जात है काया दे सराही रसंतो यो सोदा फिर ना ही यो सोदा फिर नाहिर संतो तीन लोक और भवन चतुर दस जब जग सोदा आहिर संतो यो सोदा फिर नाहिर संतो दुगने तिगने किये चोगने किन हुँ मूल गवाई रिसंतो यो सोदा फिर ना ही उस दरगा में मार पड़ेगी जम पकड़ेंगे बाही रिसंतो यो सोदा फिर ना ही जा दिन की मुए दर नी लगए लजा रह अक ना ही रिसंतो यो सोदा फिर ना ही नर ना रायन देह पायक है तो फिर चुरा सी जाई रिसंतो यो सोदा फिर ना ही यो सोदा फिर ना ही रिसंतो यो सोदा फिर ना ही जासत गुर की में बलिहारी जासत गुर की में बलिहारी जो जामन मरन मिटाई रिसंतो यो सोदा फिर ना ही यो सोदा फिर ना ही रिसंतो यो सोदा फिर ना ही यो सोत कुल परिवार तेरा सकल कभी ला मसलत एक ठराई रसनतो यो सोधा फिरनाई यो सोधा फिरनाई रसनतो ये सोधा फिरनाई बांज पींज ड़ी आग तर लिया बांज पीजडी अग धर लिया फिर मर घटकू ले जाई रे संतो यो सोदा फिर नाई यो सोदा फिर नाई रे संतो यो सोदा फिर नाई अगनी लगा दिया जद लंबा फूक दिया उस ठाई रे संतो यो सोदा फिर नाई यो सोदा फिर नाई रे संतो यो सोदा फिर नाई बेद बांध फिर पंडित आए प्राण बांध फिर पंडित आए पीछे गरुड पडाई रे संतो यो सोदा फिर नाई यो सोदा फिर नाई रे संतो हो यो सोदा फिर नाई नरसेती तू पसवा कीजे नरसे ती तू पस्वा की जे गद्धा वैल बनाई रे संतो ये सोधा फिरनाई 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 ध्राजे प्रेत चिना पेजाज राजे प्यत्रों पेंद भराई रिसंतों यो सोदाफर ना ही यो सोदाफर ना ही रिसंतोंacula यो सोदाफर ना ही बोहर सरा दिखान कौन आए पिर कागव रहे कल ओ ना ही यो सोदा फिर ना ही रिसंतो यो सोदा फिर ना ही जैसत गुरु की संगत करते ये सकल करम कट जाई रिसंतो यो सोदा फिर ना ही यो सोदा फिर ना ही रिसंतो यो सोदा फिर ना ही अमर्पुरी पर असन होते जहां धूपना साही रिसंतो यो सोदा फिरना ही सुर्थ नर्थ मन पौन प्याना सब्द सब्द समाई रिसंतो यो सोदा फिरना ही गरीवदास गलतान महल में मिले कबीर गोसाई रिसंतो यो सोदा फिरना ही पुनातमाओ ये वो औस्दी है जो आपके जनम और मर्टू के रोग को काटेगी पुनातमाओ इस प्रमातमाओ के वस्दों को बहुती धान पुरुक सुनना चाहिए अब क्या बताते हैं जैसे मुटी ओसका ऐसी तेरी आवे गरीवदास कर बंदगी बहुरना ऐसा दाव जैसे मुटी ओसका ऐसी तेरी आव ऐसी सचिती है आप जी की जैसे जैसे मुटी ओसका जैसे आपने देख्या होगा गास पै या बरक्षों के काटों पर कि बबुल के काटों पर रात्री में ओस गिरती है उसके पानी की बूंद इकठी होकर लटक रही होती है और एक गंटे के बाद जब सुरिया हो जाता उनका नामो निसान नहीं होता तो आज आपकी सचिती परमातमा ऐसी बता रहे हैं कि जैसे ओसका मुटी और फिर नामो निसान नहीं रहेगा आपका इसलिए कहते हैं गरीव दास करो बंदगी करो भगती बहुर नहीं ऐसा दाओ मानो शरीर या बिजली पिड़ी और पूर्ण ग्यान पूर्ण समाधान ये कदे कदे दाओ लगया करता हैं कभी कभी और वो आपका लगया है पिच्छे नहीं रहना तो क्या बता रहे हैं कि ये सौदा फिरना ही संतो ये सौदा फिरना ही ये मानुस री बार बार नहीं मिलेगा अर लोहे के साताओ जाते काया देस राही जैसे लोहे को गरम किया जाता है कारीगर, लोहार पहले लोहे को गरम करते है एक ऐरन मैं देखा है चला कै उसको बठी वालक है और उसको तुरंट गरम गरम को निकाल कै और दर्क गर्णक हूपर उस ऐरन के उस पलेट फारं mindfulness खरेड़ के वो जबरदस चोट मारे रहा फटा-फट यानि जिस पर गरम लोहे को जैसा भी चाते हैं वैसा मोल्ड किया जा सकता है उसको तुरंट उस पर चोट मार के यदि वो ज़रा सा भी ठंडा हो जा तो तो फिर वो के डामेडा हो जागा चै कितने चोट लगा लो तो ऐसे पुन्यात्माओं ये मनुस्रीर आपका लोए के साथ आओ है और इस मनुस्रीर के रहते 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 आपने इस पर राम नाम की चोट मारनी है तो इस से वही बन जाएगा जो वस्तु आप बुनाना चाहते है अर्थाथ इस मनुस्रीर के रहते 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 वै दुगने तगने कि ये दुगने किसे नहूल गवाही अपना अत्माओ अपना मूल धन है ये मनुस स्रीर मनुस के स्वांस जीवन अब जैसे कोई विक्ती एक लाख दो लाख रुपे लेका है और कहीं बिजनस करने दूसरे सहर में चला जाता है और वहाँ जाकर किसी दरमसाला में या वैसे कहीं कोई रेस्टोरेंट में कोई कमरा बुक राकर रहन लग जाता है बहुत अच्छा वो खर्च उसी में से कर रहा है जो लेकर गया था धन मूल धन और उस में से फिर सौदा भी खरीद रहा है और उसको सोदे को खरीद के फिर दूसरी स्थान पर बेच रहा है या वहाँ अपने पैसे को बढ़ा रहा है बैनिफिट को बढ़ा रहा है तो ये तो उसका प्रोपर प्रोसीजर वो सही कर जा है ऐसा करना चाहिए था और दूसरा उसका साथी दो लाक रुपिय ले जा ओटल में कमड़ा कराय पर ले लिया और उस मूल धन में ते गुटी लावे उसी में ते कराया दे सिनीमा देखा वे साधन खा का माल पूड़े फिर सोजा वे तो ऐसे ही वो अपने मूल धन को नस्ट कर रहा है और जब वो मूल धन समापत हो जागा ने तो रेस्टोरेंट अड़ा रहे ने जे ना निकलेगा जब पकड़ कर बार खड़ा करेगा बागड़े पे और ना खान पीन ने मिला जो वो माल बुड़े खाया करता था इसने सवदा सही किया तो जो मनुस्रीर आपको प्राप्ट हुआ और जो आज प्रवात्मा की बगती, दान, पुन, सिवा ये सवदा कर रहे हैं इस मूर धन से तो वो साउकार बनेंगे और जो ये पिछले धन से पुन से अच्छी पोस्ट है, अच्छी फैक्टरी चल रही है लंबी कार ले रहा की है गुटी लाओं है, सारा धन तास केल है कल्बों में बकवाद करें और फिर मरने के बाद फिर गदे बनेंगे क्योंकि वो मूल धन तर नास कर दिया ये सुईदा फिर नहीं मिल सकती जो आज उपलब दे तीन लोक और बहुन चतुर्द सब जग सुदे आही और दुगने तगने किये चोगने किसे ने मूल गवाही दुगने तगने कि कर लिया वो तो बागवान है, सियात्मा है और जिसने मूल धन ही गवादिया नश्ट कर दिया तो वो सुदा ठीक नहीं कर सके वो फिर पस्ताएंगे प्रमात्मा कहते हैं लूट सको तो लूटियो राम नाम की लूटे पी थे फिर पस्ताओगे प्रान जहांगे छूटे पताओ उस प्रमात्मान के आऊ सकता थी ये इतनों डेर सारी बाड़ी बोलन की उनको पता था कि मेरी आत्मा काल के जाड़मा फसरी है और ये वहां बहुत सुखी थी आज दिन ननिन की बुदी वरिष्ट कर दिश काल ने दूठा लालत देका ये तरह बेटा है या तरी बेटी ये तरी कार ये तरी कोठी और एक मिंट में मरतू हो जा कहां गई वह बेटा बेटी कहा है वो कार रेकोठी कहते हैं दिरिष्टी पड़े सो दो खारे खंड पंड बर मंढ चलेंगे ठिर ना रहसी लोग कारे तो हमने इस से जब तक ये हमारे स्वास सेथे ये समझे लो कि हम प्रिवार में रह रहे हैं हम सफर हैं जशे ट्रेन में बैठे जा रहे हैं किसी ने कहीं उतरना है ये तक उस शिस्ट विखती अठ्षे पुन्यात्मा उस कंपार्टमेंट में बैठे हैं कोई वर्द है, कोई बिमार है, कोई ऐसा हाए है, उनकी मदद करते हैं, वो कहते हैं, माता जी चाहे लाओं, चाहे लाते हैं, भाई लादे, कोई ऐसा हाए है कि चलो तुझे पिशाब करवा लाओं, बच्चे को उठा कर ले जाते हैं, यानि कितनी आपस मदद करते हैं, कितन परिवार में हम हैं, हमने ऐसी सानुभूती से एक दूसरे के दुख दुरत को समझते हुए रहना चाहिए, और जिसका गास स्टेशन आ जाएगा, उतर के चला जाएगा, फिर उनसे कोई लेना जना नहीं लेता है, तो जहां भी आपका जिसकी जब समय आएगा जाने का, उतर यमारे को काल में नसा कर रहा है, इस माया का, माया क्या है, तर्गुन मही माया से, हम सब को भरमित कर रहे हैं, रजगुन का बहुत वैल नौन बड़ा प्रोपर्टी थी और तिन्नों एक लड़का उसकी पत्नी रोख खुद कारक्सीडेंट में मरती हो गी तो हम ने आप सब जन्मारी पे वो तो चलो मर गए तो हम नहीं हो सकते क्या शी दुर घटना गरस्त और हमारे चंताय को नहीं जरासी थी क्य या कुए भांग पड़ी ये माया अठपटी सब के गट में सब के अंदर एक जैसी वर्ती पैदा कर दी जैसे भांग पी दी किसे ने एक कुए में किसे ने एक मन भांग डाल दी चारिश किलो अब उस कुए के जलने जो भी पीवे हैं पात मिंट पातसवा शर गूब जाए और उस मत एकजारणड पी रखी हो पजल तो उड़ की बोलन का सेली चालन का तरीका ऐसे ही डगमग सारे एक जरसे पाओंगे तो जिसने ये काल के इस नकली जुठे सुको अपना मान रखे सब ही ने भांग या काल की भांग पी रखी हैं और इस भांग के उतारने की एंट प्तलो कासरम बर्वाला मही आपको प्राप्त होगी। और यहाँ आने से आपको पता चलेगा हम कित बैठे हैं, के करना आये थे, यहां के समझ बैठे। तो ग्यान से ही जानकारी हुआ करती है, सत्संग में आना बहुत जरूरी है आपका। और आखरी सांस तक सत्संग से बंद इतने ही रहना चीए, कितना ही अच्छा फरस है आपका, कितना अच्छा साफ सुत्रा कमरा है, एक अपता बंद कर दो उस कमरे रहे हैं, और फिर उसको हाथ लाके देखी हो, दूर जमी पावागी इसके उपरे, ऐसे ही आप कितने ही अच् किते हैं, जब ये मरतू होगी, ये दम छुटे, पंढ़ा फूटे, और लेखा दरगा माही, उस दरगा मार पड़ेगी तरिये दम पक्रेंगी वाही, फिर किते हैं, नर नाराएंडेही पाक ए, पर मातुमा ने अपने जैसा सिरी आपको दिया है, पर मातुमा सैसे मनस जैस है मानों सरी चद्रत से और उसने मनुस को अपने ही जैसा बनाया है नर नारायन दे ही पातो फेर चुरा सीजा ही और जा सत्गुरु की में बली हारी जो जामन में मिटाई अपरसंग वही आ जाता है गों फिर कै जैसे बिरम अभिशनो महिस भी नासवान इनके पूजा करने से हमारा जनम मरतों का रोग नहीं कर सकता जनम मरन नहीं छुट सकता फिर बिरम गीता ग्यान दाता बिरम भी नासवान गीता जी दायर नमबर चार के सलोक नमबर पांस में और नो में कहता कि अरजुन तेरे मेरे बहुत जनम हो चुके तू नी जानता मा जानता हूँ गीता जी दायर नमबर दो के सलोक नमबर बाराम कहा कि अर्दुन ये ना सोच के तु और में और ये सेनिक पहले नहीं थे या आगए ना होंगे तो नो ना सोच अभी अभी हैं हम पहले भी थे, जनमे थे, आगए भी जनमांगे इस देशे दो गया के गीता ग्यान दाता बरह्म है ये जोती नरिजन है, ये काल है बर्माविश्णुमेहिस का पिता है इसको बीता जी धाय नमबर 15 के इस लोक नमर 16 है सर्पुरुस शर्पुरुस का है शर्पुरुस माने नासवान शर्पुरुस भी नासवान है जिस परवर्म कहते है तो एक साथ संग्वर्मनट का स्वामी है केवल परम अक्सर ब्रम वो अविनासी है वो पूर्ण ब्रम है और उस परम अक्सर ब्रम की साधना करने से ही हमारा जनम मर्दू का रोग कटेगा ठर पकड ठर रही है जैसे ब्रमा विसम महेश नासवान है इनकी जनम मर्दू होती है तो इनकी साथना से हमारा यू रोग कट है क्यों कर नहीं कट सकता अब यहां सबसे बड़ी समस्या हमारे सामने आई हुए कि हमने पूरे पूइतर हिंदू समाजने या दंत कसा सुन रहा कि या लोक वेद सुना हुआ है कि पर मा विश्रों महिस अजरों मर हैं कि कोई माता पिता नहीं है यह सर्वेस्वर महिस्वर कालज मरतुंज इनकलियान वतानिक के महिमागा रखिये अब जो इनकी जीवनी में लिखा है वो फाइन जुन है वही हमने मानना चाहिए गीता जे जह नंबर सोड़ा के सलोक नंबर चौबीस में कहा कि अरजून जो इनकी जो जो टीएस में तुझे बताया है कि सास्त्रम्नी जी कहता कर जो मनमाना आस statute करते के उनको ऊटाएं ना हुआँ नहीं होता 나 उनकी गती होती है ना हुआँ जो ना कालिये सिद्ध होता को सिद्धी नहीं होती इसलिए सुन में जायगे 24 में स्लोक में कहा है कि जो सदगरंथों में लिखा है उनको तुस्थ माना किसी के लोग बेद पर आशरी तमत होना है जो सदगरंथों में लिखा है उसी को फानल माना अब देखना सिरमत देवी भागवत गीता प्रेस गोरगपूर छो परकासी है यानि देवी पुराण दुर्गा पुराण समपाद के घनोमान परसाद पोडार सिमनल गोस्वामी और ये कहां से छफ़ा है परकासे के मुद्रक गीता प्रेस गोरगपूर गोबिन बोनकारियाले कुलकुत्ता का सुंस्तान अब इसके 123 प्रिष्ट वर्मा विश्णु महेज की सथी थी इन्हीं की जीवनी में लिखा है तो हमने ये सथ है ये सथ मानना है जो सथ गरंथों में लिखा है ये देखिए गर्स तीसरा सकंद प्रिष्ट 123 बगवान विश्णु जी अपनी माता दुर्गा का दुर्गा की सतुती करें तुम सुद सरूपा हो ये सारा संसार तुम ही से उद्वासित हो रहा है मैं वर्मा और संकर हम सभी तुमारी करपा से विद्मान है हमारा अविर भावन जनम और तुरो भावन मर्टूख हुआ करता है हमारा तो जनम और मर्टूख होता है हम अविनासी नहीं है केवल तुम ही नत हो जगत जननी हो परकरतियों सुनातनी देवी हो बगवान संकर बोले देवी यदी माबाग विश्णु तुम ही से परगठ हुए है तुम ही हो सिवे संफुन संसार की शिरिष्टी करने में तुम बड़ी चतुर हो इस संसार की शिरिष्टी सतीती और सहार में तुम्हारे गुन सदा समरत है उन्हें तीनों गुनों से उत्पन हम यानि रजगुन बर्मा सत्पन विश्णु तंगुन सिवजी तीननों गुनोंसे उटपन हम विश्यमान संकर नहमानुसा कारिये में पत्परेते यह अब December वहिस्वी नासवान इनके पुज़ारियों का भी इनके जो गुरू है इनके सतर के संथ है उनसे उपधिश लेने से भी आपका काम नहीं बिरे क्योंकि समरबाणी में लिखा है सतीदानंद गन की वाणी में कि जा सत्गुर की मैब लिहारी जो जामन मर्ड मिटाई ही कोई ब्रम तकी साथ ना बताने वाला संत है उससे भी आपका रोग ने कटाएगा जनम मर्टू का जैसे कल आपने सब सुना था जग सारा रोग अरे जिन सत्गुरु बैय्द नजाणное जग सारा रोग अरे सत्गुरु उही होता है जो सत्ग्यान परशार कर रे है और सारा समाधान उसके पास हो अधिकारी खोर नाम देने का तो ब्रम की साधना से भी जनम मरनका रोग नहीं कट पुड़ सकता और अक्सर पर ब्रम के भी साधना से जनम मरतु नहीं मिट सकती ये इसकी भी मरतु होती है केवल एक परम अक्सर ब्रम है विए जिए धाय नमबर 15 के सलोक नमर 16 17 में यो कंसेट कती कलियर करेक्या है शर्पृर्ष ये ब्रम है, और अक्सपृर्ष ये परब्रम है, इनका उनन už्लोप में शतर में मैं कहा कि उत्फं पृर्ष है, तोन्य है परमात मायती उदारते paint, ये लोग तर्ण आविश्ट है विबरती अवेइसवर है वो उतन पुर पुर्शपरश पुर्शतम सही वगवान सृरिश पुरजर बुद्ध कोई और है इस बुर्बरों और परुबरों से वो परमक्षर बुर्बरों है गीता जिजे जैने नमोर आठ के सलोक नमर एक हमें अर्दुन ने पूछा पर भू आपने गीता जी द्याय नमर साथ के सलोक 39 में का है कि जो तत्वर्म को जान लेता है और सारे धात्म ग्यान को समझ लेता है तो तो दर्शी संत के पास जा करके फिर वो केवल जरा और वर्ण से सुटकारे का ही प्रितन करता है जरा माने वर्द वस्था, बुड़ापा और मर्ण मर्दु तो आठमे देगे पर्फन सलोक में की ताजी मर्द उने पूछा वो किम तत्वर्म वो पिर तत्वर्म है कोन है आठमे देगे तीसरे सलोक मर्द उतर गिया है वगवानन गीता ग्यान दाता ने कि वो पर्मक्सरवरम है एक सरवरम यो वर्म है और अक्सरवरम ये परवरम है और पर्मक्सरवरम ये सत्थ पुरुस कभीर जी है पूर्न वर्म है तो यहां क्या बताते हैं? के जासत कुष़ की बहब लिहारी दोजा मुनमर नबट आई जब ये मर्तू हो जागी आपकी कुल प्रिवार किरा सकल कभी ला मसलत एक ठराई और बांज पी जड़ी आगए दर लिया फिर मर्गट कूले जाई अब जब मर्तू होते ना गरवारे तर रोन लाग जाएंगे टक्कर मारेंगे और अड़ोसी पड़ोसी कुल के लोग आ जाते हैं वो फट गई त्यारी शुरू कर देते हैं ठाओ वाई ये कोई बात ना कुछ नहीं वो ना कोई लकड़ी डोने लग जागा कोई उसके लिए वो वात्यारी करन लग जागा उसका दर अर्थी बनावागा मरहटकू ले जाई और अगनी लगा दिया जो दुलंबा फूब दिया अब उस सरीर का तो कर दिया काम अब फिर उसके बाद देखो कि कसूता प्रोसीजर बना रहा है नकले गुरूवान है फिर कहते हैं पंददी आता है उसकी किरिया करने के लिए सब्सक्राइब एक जन करका लें तो लगाता है साथ जन गरूड का पुरूवान को वहाँ पढ़ कर सुना करता है सारे पिल्वार को बठा कर और फिर उसको दान दून हो जाता वो दान लेका चलाजाता अब परमात्मा कहते हैं कि वो गरूड पुरान का पाठ उस जाने वारे के बाद में पढ़ाने से कोई इलाव नहीं वो जीवी था तब गरूड का पाठ उसको पढ़ाना था गरूड जी का पाठ गरूड पुरान में क्या है बहुत अच्छी बातें लिखी है तेरे मोगरे मारांगे तुने दान नहीं किया तुने पुन हीं किया चले रहना रिकमन ठोकते हैं। वो बहुत पश्टाता है। तो परमात्मा कहते हैं उसने सारी उमर जो करना था बगर ग्यान के विचारे ने करम फोड लिया अपने सारे उल्टे काम कर गया गलसाद ना कर गया और कोरे पाप निकट्ठे करके मर गया अब उसके मरे पात्ष्व गरूर प्राण के अपाट उसके के सारा लाओगा उसको पहले पड़ाना से यह थाता कि वो बुराईयां तो बचता डरता बगवान से और ऐसे पापों से डरता वो पाप ना करता सारे उल्टे करम और फिर कहते हैं तेर मिकरी किसलिए गती कराने के लिए फिर फूल उठवाए अस्तियां उठवाई वहां से कि अस्तियां उठाकर गंगा मे परवा करकाओ और वहां किरिया करुआ काओ पंडता दो रहा है इन गामाने के अजेंट वहां भी है उन गंगागाट पर इनकी सैटिंग होती है अपस में अपन्य आत्माओ जीवात्मा चली गई जैसे उसने करम किये थे उन ही का परती फ़ल उसको त्यार पाओगा वो तो जात्ते ही जब मनुस का जीवन है तो मनुसी बनकर आ जाएगा कोई सेस रह रहा होगा यदि पसू बना पसू बन जाएगा भूत बना भूत बन जाएगा बस ज़्यादा देर नहीं है वहाँ पर अटोमेटिक अलकलेशने परमात्माओं की अलरेड़ी और पाथ से हम इतना फंड करवाजिया इन नकली गुरुवान है कहते हैं वहाँ जाओ गंगा मैं अस्ति उठा कर ले जाओ अब वह राख ठाली जाओ फूट क्या था और चल पड़े गहाँ गंगा मैं परुवा कराने के लिए गती कराने के लिए एक भगत की पत्नी नाम ले रख्या था और वो नाम ना लेवे था नाटे भी नहीं था शर्फी से बात पैड़ जाता कि मैं अपड़े माता पिता की अस्खी जरूर उठाऊंगा और इनकी सारी करिया सरासरोद निकालकर फिर देखूँगा या इनकी स्रीज छूट जागा उसके बाद नाम लूँगा मैं इनका कारिया करूँगा नितमपाप का वागी हो जाओँगा इस तरह उठी अच्छी आत्मा लेखती था नहीं नाम ले रहा था उसकी पत्नी का समझाया भी करती थी और नहीं मानने था एक दिन उसके तावती मरती होगी उसके साथ हो चला गया अस्ती उठाकर लड़का लेगा गेल लवव भी चला गया वहां गये न गंगा गाट पर वहां के पंड़तों का पंड़्या का अक्सेतर बाटा हुआ है उसको पता चला कि अर्याने से आई है तो वह एक विक्ति आगया कि आजा आजा तो हमारा यह जमान है उसके पास दागा उसने निकाला कुन से गाम ताए हो गाम नाम बताजिया उसने पूरी पूरी पुलूट कर देखा नोगला धुजमान इवका जो बहुत जनवाई था तो वह लड़का कुछ तो ग्यान सुनी रहा था उसकी पतनी रोज बताया कर थी वह विर्थ तो नहीं गया उसका फिर उसकी वाप बुदी का पड़दाइट गया तो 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 हमारा रोज मरन की बाट देखा है अगर रोज मरन जल्दी जल्दी आऊँ वह आतनी बोला पर उसके जल्म में खटक जरूर लाएगी वह बात तो या साथी है तो फिर उसने वो नाम लिया उन्हें आत्मा के वाबात समझ भागी एक समझ यह तर नाला आएक आदमी है वो तो खुशी मनाव है नों को बहुत दिनवाई तो उन्तजल दिया रहा करो वो देशी यही था उनका केने का फिर तेर मी करते हैं गती कराने के लिए तेर मी पाथ से फिर के केंगे सराद निकालो तो खुशी करते हैं और बरसी करें के फिर एक और पंगा पाथ निकालो असोज के महीने मे जिश तारिक को जिश टीठी को मेरा था त्थम या छटना ए वो सोड़ा जिन स्रेक्ट करें मौल शैस लेकर प्नवासी तक उन में से एक दिन जिस दिन वो मेरा था उस दिन पर सराद निकालो अपने आत्माओं एक दिन सराद निकाल दिया एक वरस में और वो क्या करते हैं कि उस सराद निकाल करें और उपर रख देते हैं थोड़ा सा के छट पर रख दो हो सकता तुम्हारा पिता कव्वा बन गया हो भोग लग जागा अब उपर थाच को माड दर्दे कव्वा ताना है तुरन तालेगा हो तो कोई न कोई ए क्या कई आ जाएंगे फिरता है तो कव्वे ने बोजन खाया ना और सराद इनका सफल नो विल्दे क्याना हो सकता कोव्वा बन गया हो गती कराण लागे थे पिता जी कॵ्ववा बना कर छोड़ दिया गुर्वां गाम बगाड़े संतों गुर्वां गाम बगाड़े इसे करम जीव कराद ये इव जड़े नहीं जाड़े क्या बताते हैं? अपने लला के बाड उतरुआवे जिक के चीना लगजिया बुडिया के एक रह रहा है अर्याने हम देखा आप अपने इस्ट दाम पर जाया करें और वेल लाउन थीया गुडगा में आड़ी माता है यहां असपास एक बहुरी माता है रोत खिले में बेरी आड़ी माता है तो यहाँ ले जाते है अपापने बेटा या बेटी चोटा सा बालक होता है तो बुडिया जायगरा गेल बोग है क्यों बाज़ ट्रेइंड होती है ना सारे काम हमें के पहले ने कल रही वह है और गिल हुश पोते ने ले जागी बाल उतरवाने के लिए पहले सुचे बाल जो होती है जनम के कहती है अपने मत का चुणावा गाए मता राज्जी हो जागी तो वहां जाती है नाई बैठा होता है नाई को कहती है बुडिया देख रहे नाई के भाई दीरे दीरे कहती चला ये कर दे मेरे बेटे के मेरे लला के कहती ना लाग जा दर दो जा काच्छा सिर्ष है भाई काच्छा सिर्ष है दीरे दीरे लगा ना तो वहां तो इतने नाई काटए, इतने भीस बह बोला है, बुढिया, देख रहे हैं सहज सहज, कैसी लग जा है, और कहते हैं फिर एक बकरी का बच्चा लेकर उसका गड़ा कट या रहा है, बोली इसी दुनिया, अपने लला की खैर की खातर है, अपने बेटे की जनम बढ़ का गड़ा कटवा दिया, बगवान राजी होगा तरे ओपर नालाइख, अब क्या करते हैं, वहां बहुत जल्दी होती है, भीट बहुत हो जाती है, नाई थोड़े से होते हैं, तो बुढिया कहें कि ले भाई जल्दी खाट, जल्दी खाट, और थोड़े से बाल काट दे बाकी ताम उड़े कटवाई लेंगे अब वो जार कैसी मार के इतने एक बाल दे जिर बार दो रुपिया में कट रहे तो उड़ा पांस रुपिया लिया आगरे हैं बढ़ा रिट ले और वा बुड़िया लेकर उन बालों को मंदर में चड़ावगी है अधर के साथ है और ठागे ने क्यों ठाए अंड़ो ब्रहन मट्टी करो उसके और वो पाड़ रहके खागड़ खाओं खाओं के उड़ा मंदरा में तो ये जो बिना ग्यान के हम बिगरतत वग्यान के ड़ले ढोरे थे इससे कलियर करना चाहते हैं फरमातमार रह भोड़ी से दुनिया सत्य सत्य गुरुबन कैसे सरियां अपने लला के वाड़ उत्रवा वै दिखके चीना लग जईयां एक बकरी का बच्चा लेके उसका गड़ा कटईयां रह घोड़ी सी दुनिया सत्य गुरुबन कैसे सरियां बई काच्चापा का बोजन बना के माता धोकने गईया उस माता उपर कुटा मूते वो क्यों ना मर गईया रह गोड़ी सी दुनिया सत गुरुदेन के से सरिया मारीदाग जी माता धो क्या करती हैं सोटे सोटे से हैं वह सारे बाण भाईयान कठे करना धिया हमना है और पूड़े तार लंदी ने काच्चे पाके मरी ताई की जूटी थी वह बनाने जी माता के बोजन मरी दादे काह्ल देन तोड़ी सी वह यह भाईय काच्चा रह रह रहा है अनो बेरा कुछ चान खाना है और माता कुछ शी था होती पर वह ग्यान के में था नहीं वह ड़ले डोने ज़रूरी थे तो काच्टे पाक्टे हो जिशे पूड़े बना रखे थे लेका है और फिर कहां डालते हैं ये बुढ़िया एक पांच जारी इतला रखे होती हैं से एक जब उत्रासा बना देते हैं तो गुणिया उच्छी शान बना होता दे होता गी और वहां वो पूड़े डालते ही बुढ़िया नीच उत्र पाते हैं कुटा पर लेजड ले पहले तो उस सारे पूड़े नखाओं हैं जो उसका माल जगा रखे था और चालते हैं से में उसका सिर्प मुढ़िया उत्ता ही बान बुंडियों से तो प्रमात्मा कहते हैं कि काथ्सा पाका वो जिन बढ़ा के फिर मात्ता दोकने गई आ और उस मात्ता उपर कुटा मुटा वो क्यों नामर गई आ रहे वो उड़ी सी दुनिया यदि वो तेरी मात्ता में इतनी सक्ती है तेरे प्रिवार को सुरक्षित रखे गी वो अपनी सुरक्षा नहीं कर पा रही एक और देखी बिमारी हमने अरियान हम खास कर एक होई मात्ता पुझा करते है उस होई ने क्या बनाते है आप पर एक कोला लेक है लकड़ी का गाम हम है और दौर पर पहले लिफ यह होती थी मर्ड़ पलस्टर के कच्चे ढूंड होया अगरते मकान है अब पलस्टर होगया तो पलस्टर पर एक और एक औरत की सकल बना लेगी बना लेती है बुढिया और फिर उसका अगर जो इतला होईगी आज कल बड़ी बनाई को चितर मिल उसने लाजें जोर को करें जो दलावागी है फिरन्यों कहेगी मता होई माता मारे दूद पूत में खेर रखिये हैं अमने पूतर दिये पेरी पूतर वदू को परमात्मा कहते हैं अप पहली अप पूतर आप बनावा होई और उस पर बुढिया पूते मांगए अकल कहां से खोई है तरह अप बढ़ावाद बुल्लकीर काई डिकर फिर उस पर पूते मांगए बिना अकल क्यों तो भाई बिना ग्यान के हम ऐसे बरबाद होगे साधना भी करते थे वो सास्तर विरुद मनमानी आता साधना है थी यूदलस रही फिर क्या बताते हैं बाई दीवत और मुए गंग पुचैया जब आवे आसोज का महीना वो कवा बाप बनेया रहे भोडी सी दुनिया सत्य गुरुद न कैसे सरिया पिता जी जीवी था जब तो उस गेला खेंचातानी रखें लड़ाई करें तरह छोटे ता ही गणाजे दिया तो न्यों नहीं करें उसको ट गंगा में ले जाते हैं जीवीत बाप के लट्थम लट्था और मुए गंग पुचैया और जब आवे आसोज का महीना वो कवा बाप बनेया रहे भोडी सी दुनिया जब सराथ निकालते हैं तो न्यों कहा अगरा ओप देवता नों कहा यू कवा बोगला गया फरार सराथ भोडी सी जब सकता तरह बाप कवा बने गया है कहा से गती करान लागे थे कवा बना कर छोट वा दिया नकलियान है और क्या बताते हैं जैसत गुरु की संगत करते सकलकर्म कट जाई अमर पुरी पर आसर होते हैं जहां धूपना चाहीं अब सत गुरु के उपर ही ये पूर समागम का सब्संग था पुन्यात्माओ आज वहीं समापन हो रहा है कि सत्गुरु पूरा हो तो इस सारे कर्म छूट जानना माता दोखनी ना किते सराद निकालने एक परमात्मा की साधना से एक कैसा जे सबसदे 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 परमाड़ी सी तैबूल को फले फले अगाए बलोस्त गुर दे अभी आपको एक अनमूल कथा सुनाते हैं एक परमाण देते हैं उस समर्थ की समर्थता काहसे पता चलता है कि परमात्मा कैंसर को भी ठी कर देता है इन्होंने क्या लिखा है कि मैं भग्त राजिंदर्दास गाओं कबूल अपर जिला रो तक जो कि फिल हाल सेक्टर च्यार रो तक मकान नमबर 634 में रहता हूँ मेरा लड़का गौरोग जिसकी उमर्थत वरस है उसने एक दिन रात को अपने कान में बहुत बेंकर दरद बताया और इसने 28 2008 को नाम लिया था 28 2008 सन 2008 में नाम लिया था वह उसे अगले दिन सुबह PGIMS रो तक मेडिकल में यानि चैक कराने के लिए ले गया ENT के डक्टर ने अरजिंट आपरेशन के लिए बोल दिया CT सकीन तथा दूसरे सारे टेस्ट लिख दिये यहां तक की बेहुसी की जांच भी करवा दी तथा डक्टर ने इसका बायो डाटा अपने मॉबाइल में भी फीड कर लिया आपरेशन की डेट आने से पहले ENT के डक्टर SPS यादो जो की हैड आफ दी डिपार्टमेंट है ने इसको कैंसर गोशित कर दिया सब दाज करके सब टेस्ट देख कर और बोल दिया कि आप अपने बच्चे को कहीं भी दिखाए यहां इसका ऑपरेशन हम नहीं कर सकते डाक्टर के मूँ से यह सबस सुनकर हमारे पाउं तले की दर्टी खिस गई मैं और मेरी पतनी वहीं से रोते हुए चल दिये क्योंकि यह लड़का हमें दस साल के बाद प्राप्त हुआ था सादी के दस वर्स के बाद इकलोता पूतर सभी रिष्टेदारियों को इस लड़के से प्रेम था अगले ही दिन हम अपने गुरू जी के पास बर्वाड़ा आए गुरू जी क्षे प्रार्थना की गुरू जी ने हमें बोल दिया इस दास के पास आये थे बुरी तरह रो रहे थे दोनों कुछ नहीं सुन रहे थे हाँ कारमता रहा था मैंने कहा बेटा यदि तुमारे अंदर सचता है बगवान के तुम सची लगन से साथ ना कर रहे हो इस लड़के कैंसर नहीं पाऊगी कि ते टेस्ट करा लो अब ठीक है इन्होंने आगया का पालन किया फिर भी आल वहां लेगे इनको कहा A.I.M.S. डिली हम अगले दिन A.I.I. A.I.I.M.S. डिली लेकर गए तो वहां के हैड आफ दी डिपार्टमेंट ने इसकी सारी जाच की तथा लड़के की तथा लड़के को भी चेक किया फिर बंदी छोड़की किरपा से डाक्टर ने बोल जा कि आपके लड़के को कैंसर नहीं है कान की हड़ी बड़ी हुई है बोलो सत्गुर्दे इसका आउपरेशन अभी नहीं होगा आप छेच से मैने माकर चेक कराते रहना ये नॉर्मल है कोई दिक्त नहीं अपनात्मों आगे देखो वही बात जो दासन अभी सत्थंग में बताई है कि हम सभी देवी देवताओं की कूजा करते थे और बरानमाटियां होती थी ये क्या कहता है कि मेरे जब इस लड़के को ये कैंसर डिकलेर हुई तो हमारे रिष्टेदारों ने सभी ने ये कहा कि तुमने देवी देवताओं छोड़ दिये और इसलिए थरी बरानमाटियां होगी ये कहता है कि मैंने उनसे बोल दिया कि हमारा तो एक कुछ भी हो हम कोई पूजा नहीं करेंगे अपने गुरुजी के अत्रिक्त गुद्मार्ग बताए उस अत्रिक्त हम कोई साधना नहीं करेंगे इस से पहले हमारे सभी रिष्टेदार कहते थे कि तुमने अपने देवी देवताओं को छोड़ दिया अब तुम उनको मान लो हमारे उपर बहुत दबाव आया बंदी छोड की जया से हमने कहा कि सिर्फ हमने सत्व गुरु सत्वदर्थी संथ राम पाल जी महाराज को ही मानेंगे आल इंडिया में जाने के बाद हमारे सभी रिष्टेदार को भी यकीन हो गया के भी तुमारे संत तुमारे लिए तो परमातमा ही है आज कहते हैं उनको भी यकीद हो गया जब ये करलाट माच गया था रुआ राट माच गी थी रख ले दिन खुशी के लहर दोड़ा दी परमातमान ये दोनों तिनों फिर वापस आए इनकी खुशी का ठेकाना नहीं था तो ये वो परमातमा है वाई कभीर वगवान कहते संत सरन मैं आने से आई टले बला जै मस्तिक मैं सूरी होगा काटे मैं टल जा ये के दिर लगए दाताने बिमारी बदलते ये आपके सामने है भक्त राज सिंग गाओं कभुल फुल जिला रोतक और वरतमान में ये सेक्टरिक चार रोतक मकान 634 में रहते हैं ये इनका मुबाइल नमबर है इन्हों ने अपना सारा कुछ एडरस किया है आप बताओ कुछ बगतातमा को अपने परमातमा की पहचानों नहीं सहिए और अगर आज पूर्ण संत है तो रामपल महराज के लवा इस तर्थी पर कोई संत नहीं होगा जय हो बंदी छोड़की साथ साहे अब जो मैंने ये गटना सुना या आपने लिखके दिया सची है पूर्ण सत है गुरुजी पूर्ण सत अब ये बोलो सत्गुर्दे ये लड़का इनका क्या नाम बेटा तेरा गौरव गौरव नाम साथ इस बेटे का दस साल के उबर है इकलो ता पूतर आज इनके चेरे खुशी देखो और जिस दिन ये आये थे या दास के पास उस दिन इनका बुरा हाल देखो तो कहते हैं संसर्ण में आने से आई ठले बला माथे में सूरी होगा काटे में ठले जाए बोलो सत्गुर्दे कर दो कहते हैं याज़ाए बोलो सत्वार देनके ले जाए बोलो समी ये ये जाए सब्सकंटन में आए